इससे जस्ट पहले कंटिन्यूटी पढ़ाई है मैंने, अब स्टडी करते हैं बर्नौलीज इक्वेशन। क्या है बर्नौलीज इक्वेशन? देखो इसमें क्या होएगा, आपको दे रखा होगा d y by d x plus p x y is equal to q x y की पावर एन, इस फॉर्म में आपको दे रखा होगा, ठीक है। आप क्या करोगे, वाई की जो यहाँ पे क्यू एक्स के साथ जो वाई की पावर में कुछ है ना, उसको आप सबके साथ डिवाइड कर दो, लेफ्ट हैंड साइड भी राइट हैंड साइड भी, ठीक है। आपने डिवाइड कर दिया तो मेरा क्या होगा, d y by d x के साथ वन बाय वाई एन, ठीक है, प्लस पी एक्स, ये एक वाई कट जाएगा, नीचे वाई की power n minus one is equal to q x. ये क्या है बर्नौलीज इक्वेशन, इसके अंदर यहाँ जो होगा ना पी एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे जो है उसका डेरिवेटिव ये वाला होगा, ठीक है। आप देख सकते हो कैसे मैंने क्या किया, वन बाय वाई की पावर एन माइनस वन को मैंने रख दिया वी, पुट कर दिया। अब मैं क्या करूँ, अब मैं इसको कर दूँ डिफ्रेंशिएट। मैंने इसको डिफ्रेंशिएट किया, जैसे वी किया मैंने इसको डिफ्रेंशिएट किया तो ये हो जाएगा वन माइनस एन वाई की power minus n d y by d x is equal to d v by d x. ये हो गया। ये होने के बाद मेरे को क्या वैल्यू चाहिए, मेरे को वैल्यू तो चाहिए वन बाय वाई की power n d y by d x की। मैं यहाँ से निकाल सकती हूँ, निकाल सकती हूँ, मैंने निकाल ली, ये वाला चीज़ मैं इस साइड लेगी, ऐसे करके मैंने वन बाय वाई की power n d y by d x की वैल्यू निकाल ली। मैंने क्या किया, इसके अंदर पुट कर दिया, ठीक है। ये one by y n minus one को भी तो मैं वी लेके ही चली थी, वो भी पुट कर दिया, is equal to q x. फिर क्या हुआ, अब ये मेरे को तो लीनियर इन वी बनता दिख रहा है, देखो मैंने क्या किया, ये वाला कोफिशिएंट इस साइड मल्टीप्लाई में कर दिया, d v by d x plus one minus n p x v is equal to q x, ये साइड में मल्टीप्लाई में गया वन माइनस एन, ये तो लीनियर इन वाई आ गया, linear in v sorry linear in v आ गया। अब वी आ गया तो मैंने जस्ट पहले इससे पहले वाले वीडियो में सिखाया था कि लीनियर आ जाए वाई या एक्स में तो मैं हम निकालते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल के एक जनरल सॉल्यूशन होता है, उसमें वो इंटीग्रेटिंग फैक्टर की हेल्प से हम जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। आप एग्जाम्पल स्टडी करो, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। एग्जाम्पल देखो क्या है, y log x minus one y d x is equal to x d y दे रखा आपको, ठीक है। हमने क्या किया, d y by d x चाहिए मेरे को तो, तो मैंने क्या किया, ये वाला कंप्लीट मैं इस साइड लेगी, ठीक है। तो ये आ गया y log x minus one is equal to x by y d y by d x. मेरे को तो अकेला d y by d x चाहिए, वैसे लीनियर निकाल रही हूँ ना, मतलब मैं इक्वेशन बनाने की कोशिश कर रही हूँ। तो मैंने क्या किया, ये साइड मल्टीप्लाई में कर दिया, ऐसे कुछ कर दिया, ठीक है। अब ये माइनस वाई बाई एक्स मैं इस साइड ले जा सकती हूँ, तो ये तो मेरा प्लस में आ गया, is equal to y square log x by x, ठीक है। अब ये तो इक्वेशन क्या आ गई, ये तो लीनियर इन वी आ गई ना, लीनियर इन वाई आ गई आपकी, है ना। नहीं अभी नहीं आया आपका, सॉरी। अब आप क्या करो, आप बर्नौलीज इक्वेशन बन गई है तो देखो कैसे, यहाँ पे ये क्या है इसका कोफिशिएंट वाई का वन बाय x है ना? देखो कैसे आप अभी नहीं कर सकते, अभी तो ये इसका अभी कोफिशिएंट यहाँ नहीं आ रहा है तो y का differentiation d y by d x आ रहा है। अब क्या करो, सबसे पहले आपको क्यू एक्स होता था ना क्यू एक्स जो यहाँ पे है, उसके साथ जो मल्टीप्लाई में है वाई की पावर उससे आपको डिवाइड करना होता था। तो यहाँ पे वाई की पावर स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर से डिवाइड कर दो आप। ये हमने डिवाइड कर दिया। अब देखो आप वन बाई वाई का डिफ्रेंशिएशन करके देखो, क्या आएगा? वन बाई वाई को we put करके देखो, ठीक है? एक बार वाला साइड में रख दो, वन बाई वाई को we put किया तो minus one by y square d y by d x is equal to d y d v by d x. ये डिफ्रेंशिएशन करने से आएगा मेरा, मैंने पुट कर दिया, minus d v by d x plus v by x, one by y को मैंने we put किया, v by x is equal to log x by x. अब ये वाली इक्वेशन तो मेरी लीनियर इन we बन जाएगी, माइनस से पहले तो माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो दोनों साइड, तो क्या होगा d v by d x minus v by x is equal to minus log x by x. देखो ये आ गया आपका, है ना? ये क्या हो गया, ये तो मेरा आ गया linear in v. Okay, linear in v आ गया तो मुझे इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना होता है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर मैं कैसे निकालती हूँ, एक्सपोनेंट, ठीक है, फिर v का कोफिशिएंट देखो क्या है, minus one by x d x is equal to integration कर दो माइनस log x। अब ये log के साथ जो नेगेटिव साइन होता है वो x की पावर में चल जाता है, e की power log x minus one कर दिया, e से log cut जाएगा, वन बाई एक्स आ गया। अब इसकी हेल्प से इंटीग्रेटिंग फैक्टर की हेल्प से हम जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं। कैसे फाइंड आउट करते हैं, सबसे पहले हम लिखते हैं v, जिसमें वो लीनियर होता है, लीनियर इन v है ना, v into integrating factor one by x is equal to. अगर आपको ये चीज़ समझ नहीं आ रही कि मैं जनरल सॉल्यूशन इंटीग्रेटिंग फैक्टर कैसे फाइंड आउट कर रही हूँ, इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड आउट करने के बाद मैं जनरल सॉल्यूशन कैसे बना रही हूँ उससे, तो आप मेरी पहले वाली वीडियोस देखो, वहाँ पे सब कुछ क्लियर किया है मैंने, ठीक है। ये सारे पार्ट्स हैं वन बाय वन, आप सब करते जाओ लाइन वाइज, ओके, आपकी सारी ऑर्डिनरी differential equation हो जाएगी NET के लिए। तो मैंने क्या, v into integrating factor is equal to minus log x by x, ये तो हमारा ये वाला हो गया q x into integrating factor, तो वन बाई एक्स, तो ये एक्स स्क्वेयर बन गया, डी एक्स प्लस सी। अब बस वही है, मुझे इंटीग्रेशन करना है तो आपको पता है log x को आप टी ले सकते हो, log x को मैंने टी ले लिया, डिफ्रेंशिएट करो, one by x d x is equal to d t बन जाएगा, है ना। तो one by x d x को तो आप डी टी पुट कर दोगे, लेकिन नीचे तो वन बाई एक्स भी एक और एक्स बच गया, उसको क्या पुट कर सकते हो। अब log x is equal to t है तो लोगैरिथम साइड जाके क्या हो जाता है, एक्सपोनेंट में चेंज, तो x is equal to क्या हो गया, एक्सपोनेंट ऑफ टी हो गया, वो भी मैंने पुट कर दिया, ठीक है। अब t exponent of t positive में ऊपर जाके नेगेटिव में हो जाएगा, t exponent of minus t d t plus c. इसको इंटीग्रेटिंग बाय फैक्टर की हेल्प से इंटीग्रेशन कर दो, कैसे, माइनस, ठीक है, t into exponent of minus t को कैसे सॉल्व करते हैं हम, पहले इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्सपोनेंट ऑफ माइनस टी नीचे माइनस वन, इसका इंटीग्रेशन करने से माइनस, फिर ये ऐसे ऐसे सेम इसका डिफ्रेंशिएशन, तो exponent of minus t minus one, t का डिफ्रेंशिएशन वन डी टी आ जाएगा, है ना। ये क्या माइनस से माइनस कट जाएगा, plus t exponent of minus t, minus से माइनस कट गया प्लस माइनस, तो माइनस इंटीग्रेशन किसका, एक्सपोनेंट ऑफ माइनस टी।
बात ऐसे थी कि मैंने पहले से सॉल्व कर रखा था that's why मैंने सीधा कर दिया, आपको इसमें से ही बता दिया। ओके, अब हम नेक्स्ट करते हैं। ये हो गया। इसको सॉल्व करने से क्या आएगा आपका, आएगा t exponent of minus t plus, क्योंकि एक्सपोनेंट ऑफ माइनस टी से भी इंटीग्रेशन में माइनस वन आएगा, तो plus exponent of minus t plus c. ठीक है, इतना क्लियर है अभी तक। आगे देखो, अब देखो राइट साइड में भी तो वही चल रहा था, है ना, क्योंकि यहाँ पे v था, देखो v था बाय x क्या था, एक्सपोनेंट ऑफ t था, है ना, तो ये ऊपर जाएगा तो ये एक्सपोनेंट ऑफ माइनस टी बन जाएगा। ठीक है, ये साथ में चल ही रहा था। ओके, अब मेरे को v की वैल्यू चाहिए तो मैं एक्सपोनेंट की पावर माइनस टी नीचे ले जाती हूँ, v is equal to t plus one या t plus one, ये इसे ये कट जाएगा, plus c exponent of t आ जाएगा। अब v की वैल्यू पुट कर दो। मैंने v को क्या लिया था, v को कुछ नहीं लिया था, v तो था ही, मीन्स t को क्या लिया था, t को मैंने log x लिया था, है ना, वो पुट कर दो। t क्या था मेरा, log x plus one plus c exponent of t क्या है, x, ये आ गया मेरा जनरल सॉल्यूशन। ठीक है, सेम इसी टाइप से हम बर्नौलीज इक्वेशन के ऊपर एक और एग्जांपल स्टडी करते हैं। देखो मैं बार बार कह रही हूँ कि practice makes a man perfect, जितनी बार आप कर सकते हो उतने एग्जाम्पल सॉल्व करो, even these are not enough, जितने हो सके उतने सॉल्व करो। ठीक है, ओके, वैसे एग्जाम्पल मैं भी कम सॉल्व नहीं करवा रही हूँ, बहुत करवा रही हूँ, बाकी जितने और हो सकते हैं बाहर से, किसी बुक से, लाइब्रेरी से बुक लीजिए और, और पढ़ें। ठीक है, ये मेरा एक नेक्स्ट एग्जाम्पल है। क्या है ये, secant square d y by d x plus x into tangent y is equal to x cube. ठीक है, तो मेरे को इसका क्या करना है, सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। अब देखो, अब मैं क्या कर सकती हूँ, मैं यहाँ पे देख रही हूँ, यहाँ पे मेरा टेंजेंट वाई और टेंजेंट वाई का डिफ्रेंशिएशन जस्ट यहाँ है मेरा। देखो टेंजेंट वाई का डिफ्रेंशिएशन करो क्या होता है, secant square y d y by d x, ये रहा मेरा, तो कर दो पुट, कितना इजी बन गया सीधा। मुझे पता है tangent y is equal to v put करूंगी, इसका डिफ्रेंशिएशन करूंगी मैं, तो secant square y d y by d x is equal to मेरा आ जाएगा d v by d x, है ना, इसके अंदर मैं पुट कर दूंगी तो ये आ जाएगा d v by d x plus x tangent y की जगह v is equal to x cube, आ गया इतना, ये हुआ क्लियर। अब ये देखो, ये इक्वेशन लीनियर नहीं आ गई, लीनियर इन we आ गई है ना। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड आउट कर दो, कैसे फाइंड आउट करोगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर, एक्सपोनेंट v का कोफिशिएंट x D x, ठीक है, तो ये आ गया e की power x square by two, ये हो गया। अब जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करो, v into exponent of x square by two is equal to integration x cube e की power x square by two d x plus c. यहाँ पे करते हैं ना q x into integrating factor, वही कर दिया मैंने। ठीक है, तो अब मैं क्या कर सकती हूँ, अब मेरे को और इजी बनाना है, इसको इंटीग्रेशन को सोल्व करना है। सोल्व करने के लिए मैं क्या करती हूँ, एक्स स्क्वायर बाई टू को मैं टी पुट कर देती हूँ। देखो एक्स स्क्वायर बाई टू को आप टी पुट कर दो, ठीक है, ये आपने कर दिया। ये पढ़ने करने के बाद आप क्या कर सकते हो, आप एक काम करो, इसको एक बार डिफ्रेंशिएशन भी करो इसका, ठीक है।
डिफ्रेंशिएशन करोगे तो आपके आएगा two x by two d x is equal to d t means x d x is equal to d t put कर दो। V exponent of t is equal to यहाँ पे देखो ई की पावर तो टी आ गया, है ना? एक x d x is equal to d t में चेंज होगा। दूसरा बचेगा ओनली एक्स स्क्वायर बचेगा। एक्स स्क्वायर से यहाँ पे वैल्यू निकाल लो टू टी टू टी ठीक है? Two t d t plus c ये आ गया आपका। ये आ गया। आपको पता है इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट से सोल्व करना है इसको, कर दो। टू अंदर क्या आएगा? टी एक्सपोनेंट ऑफ़ टी का integration exponent of t first factor minus अब ये सेम टू सेम इसका डिफरेंशिएशन सेकंड पार्ट का वन ठीक है? डी टी प्लस सी ठीक है? बस वैसे तो ये मोस्ट ऑफ़ हो ही चुका है। आपको वी की वैल्यू पुट करनी है और टी की वैल्यू पुट करनी है, जो अभी तक आपने फाइंड आउट की थी। लेकिन मैं फिर भी बता देती हूँ, ये होने के बाद क्या होएगा? वी एक्सपोनेंट ऑफ़ टी आप काटोगे हर जगह से, ठीक है? तो क्या होएगा? देखो आप, आपका कुछ आंसर ऐसा आएगा, v is equal to two t minus two plus c exponent of minus t ये कैसे आएगा? एक यहाँ पे जो एक्सपोनेंट ऑफ़ टी है वो दूसरी साइड बाय में ले जाएँगे, वो कुछ कट जाएगा, जो यहाँ पे नहीं था वो नेगेटिव में चल जाएगा। ये होगा ये होने के बाद मैंने क्या किया, देखो कॉमन ले लो, कुछ कॉमन वाला तो है चक्कर। आप क्या करो, आप वी की वैल्यू पुट कर दो। वी की वैल्यू क्या थी? Tangent y tangent y is equal to two और टी की वैल्यू भी पुट कर दो। X square by two minus one plus c e minus x square by two ठीक है? ये मेरा आ गया आंसर सिंपल ओके ये बर्नौलीज इक्वेशन का एक और एग्जाम्पल हो गया। अब बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है, आप चाहते हो कि मैं और और वीडियोस बनाती जाऊँ तो प्लीज़ मेरी वीडियो सब्सक्राइब ज़रूर, मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करो, मेरे वीडियो शेयर करना मत भूलो, लाइक ज़रूर करना। Okay, thank you.